ओम श्री परमात्मने नमः। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। ओम श्री ऋषिभ्यो नमः। सर्वेभ्यो नमो नमः। देववाणी संस्कृतम ई गुरुकुलम प्रति भवतां सर्वेषां हार्दं स्वागतम। मित्रों, आज हम लघु सिद्धांत कौमुदी में कुछ हल संधि के सूत्रों को पढ़ेंगे। गत कक्षा में मैंने आपको अंतिम सूत्र पढ़ाया था शितुक। उससे आगे आचार्य वरदराज महाराज जी लघु सिद्धांत कौमुदी की सूत्र संख्या नवासी में महर्षि पाणिनि के हल संधि सूत्र को पढ़ते हैं और कहते हैं, नमो ह्रस्वादचि नमुण नित्यम। आठवें अध्याय के तीसरे पाद का बत्तीसवां सूत्र। नमः पंचमी विभक्ति एकवचनांतम, ह्रस्वात् पंचमी विभक्ति एकवचनांतम, ङमुट प्रथमा विभक्ति एकवचनांतम, अचि सप्तमी विभक्ति एकवचनांतम, नित्यम द्वितीया विभक्ति एकवचनांतम। सरल है, कोई भी समास नहीं है। अब देखिएगा, इस सूत्र में पीछे से पीछे से बहुत दूर से पदस्य महाराज जी चले आ रहे हैं, तो पदस्य ऊपर से आ रहे हैं, ठीक है, और कोई सूत्र नहीं आ रहा है, बस और कोई नहीं आ रहा और अकेले हैं। अब आइएगा आचार्य वरदराज महाराज जी का अर्थ देखते हैं। ह्रस्वात् परः यः ङम तदंतम यत् पदम तस्मात् परस्य अचः ङमुट। उदाहरणानि प्रत्यंगात्मा सुगणीशः सन्नच्युतः। ठीक है, ये उदाहरण है इसके। अब आइएगा, अब इस पर विचार करते हैं। आचार्य वरदराज महाराज जी ने कहा ह्रस्वात् परो यह ngम, ह्रस्व वर्ण से उत्तर जो ngम, तो ये गम क्या आएगी? गम है प्रत्याहार। क्या है ये? प्रत्याहार। ngम में क्या क्या आता है? न आ गया, और ण, ण आ गया, और न, न आ गया।
ये तीन वर्ण आ गए। तीन वर्णों का नाम क्या है जी? नम। अब कहा ह्रस्व से उत्तर जो नम, माने इनमें से कोई वर्ण, ठीक है, कोई भी वर्ण हो। तदंतम यत पदम, माने वो अंत में है और वो कैसा होना चाहिए? वो पद भी होना चाहिए। इसका तात्पर्य क्या हुआ? पद के अंत में विद्यमान इनमें से कोई वर्ण हो और वो ह्रस्व से उत्तर होना चाहिए। अभी उदाहरण में घटा के दिखा देंगे आपको जी। और कहते हैं तस्मात् परस्य, फिर इससे उत्तर माने पद से उत्तर, पदांत नम से उत्तर अच्छा, अच माने कोई भी स्वर हो, कोई भी स्वर हो तो उसको क्या हो जाता है? गमुट। अब ये गमुट क्या है जी? गमुट भी बहुत समस्या है आपके लिए। <laughs> गमुट कोई आगम तो है नहीं, और ये कह रहे हैं आगम होता है, ठीक है, गमुट हो जाता है। तो गमुट में देखिएगा ऐसा है, गम प्लस उट, ऐसा है, ठीक है। गम का अर्थ क्या है अभी हमने देखा, न, ण और न, ठीक है। और ये जो उट है, <laughs> उट, उट सबके साथ लग जाएगा, इसके साथ भी लगेगा, इसके साथ भी लगेगा, इसके साथ भी लगेगा। तो इसके साथ लगेगा तो क्या बन जाएगा? ये मुट, ठीक है जी। और इसके साथ लगेगा तो क्या बन जाएगा? उणुट। स्पष्ट कर देता हूं मैं आपको, ठीक है जी। और इसके साथ लगेगा तो क्या बन जाएगा जी? नुट। ये उट सबके साथ में लग रहा है, ठीक है। अब ये होता है तो क्या गम के अंदर तीन है, गम के अंदर तीन है, न न न, तो इनसे उत्तर तो तीन होते हैं, तो इसका मतलब तीन हैं, उधर भी हैं और इधर भी कर रहे हैं, तो यथासंख्य अनुदेश समानाम लगेगा, ठीक है ना। क्या लगेगा आपका, देखिएगा, अब हम आपको पूरा बता देते हैं। जब इधर न होगा और इससे बाद में यहां पर कोई अच होगा, अच माने ये अच होगा, तो इसको क्या होगा? मुट। क्या हो जाएगा? मुट, ठीक है। और यदि अण होगा इधर ह्रस्व से उत्तर और यहां आगे अच आ गया तो फिर इसको क्या होगा? उणुट हो जाएगा, ठीक है। सरल भाषा में समझा देता हूं मैं, ठीक है। और इसी प्रकार से यदि ना है इधर तो इसको क्या होगा जी? नुट।
ये स्वर होगा आगे कोई, तो इस से उत्तर अच को मुट होगा, ण से उत्तर अच को नुट होगा और न से उत्तर अच को नुट होगा। और इनमें इसकी संज्ञा हो जाती है हलंत्यम और इसकी उपदेशे जनुनासिक इत से इत संज्ञा हो जाती है। क्या बच जाते हैं जी? ये क्या बच जाते हैं? न। और इसी प्रकार से यहां पर भी अण बच गया और ये न बच गया, तो यही बचते हैं। ठीक है, तो ये होते हैं। अब हम आपका ध्यान थोड़ा सा आगे की तरफ ले चलते हैं। हमने ये गत सूत्रों में भी बतला दिया था आपको, एक सूत्र आया था आपका डाह सी धुट पर के उभय निर्देशे पंचमी निर्देशो बलियान। जिस सूत्र में पंचमी और सप्तमी दोनों निर्देश होते हैं पदों में, तो वहां पर पंचमी का निर्देश बलवान होता है, सप्तमी का निर्देश कमजोर हो जाता है। इसी प्रकार से यहां पर भी ये पंचमी के निर्देश हैं और ये सप्तमी का निर्देश है। पंचमी का अर्थ होता है तस्माद्युत्तरस्य, पूर्व में पढ़ा दिया है कई बार। सप्तमी का अर्थ होता है तस्मिन् नीति निर्दिष्टे पूर्वस्य। पंचमी का अर्थ हुआ अव्यवहित उत्तर को कार्य होगा, सप्तमी का अर्थ हुआ अव्यवहित पूर्व को कार्य होगा। तो कहां पर होगा? झगड़ा होने लगा जी, तो परिभाषा आ गई उभय निर्देशे पंचमी निर्देशो बलियान। पंचमी की बात पहले मानी जाएगी, सप्तमी की बाद में सुनी जाएगी। ये न्यायाधीश ने आदेश दे दिया <laughs> कि भाई पंचमी महाराज को पहले सुनेंगे, इसलिए पंचमी से उत्तर को काम होगा तो सप्तमी को क्या कर दिया जी, षष्ठी में बदल दिया। वही कहा परस्य अच्छा, षष्ठी कर दी। ठीक है, ये एक सामान्य बात बता दी। दूसरी बात आपको हम यहां बताते हैं कि नित्यम, बहुत सारे अध्यापक महानुभाव इसको प्रथमांत पढ़ देते हैं, प्रथमांत पढ़ाते हैं, पर वह गलत है, क्योंकि ये सूत्र एक वाक्य रूप में है, इसके अंदर पद है, क्रियापद नहीं है। क्रियापद का हम अध्याहार कर लेते हैं, अध्याहार कर लेंगे तो क्रिया भी आ जाएगी, स्यात् अथवा अस्ति अथवा भावती।
तो क्रिया का ये विशेषण है नित्यम, क्रिया का विशेषण है। विशेषण में कौन सी विभक्ति होती है? ये वैयाकरणों ने नियम बना दिया, क्रिया के विशेषणों में द्वितीया विभक्ति होती है। तो ये क्रिया का विशेषण है, इसलिए इसमें ये द्वितीया विभक्ति है। इतनी बात आपको मैंने क्लियर कर दी सरल शब्दों में, जिससे आप भी अपने विद्यार्थियों को समझा सकें। अब आइएगा, इसको हटाते हैं। अब हम उदाहरण पर बात करते हैं। कहते हैं प्रत्यंगात्मा। तो देखिएगा हमारे पास में क्या है, प्रत्यंग ऐसा है, ठीक है, और आगे है प्लस आत्मा। अब देखिएगा ये न है तो इसने क्या कहा, ngम, माने ग अंत में होना चाहिए ङ, और ह्रस्व से उत्तर होना चाहिए, अ ह्रस्व है, ठीक है, ह्रस्व से उत्तर मिल गया जी। और ये कहां पर होना चाहिए, पद के अंत में होना चाहिए, तो ये पद हैं, सुप्तिगंतम पदम, पद संज्ञा है इनकी, कोई परेशानी नहीं है। और आगे कहा अच्छी, अच्छी परतमन अच परे है, तो इस अच को क्या होगा, परस्य अचः ngमुट। ngमुट का मतलब हो गया इसको, इससे उत्तर अच को क्या होगा, मुट। मुट कहां पर होगा, टित है, तो आद्यंतौ टकितौ से आदि में होगा, तो आदि में होगा तो कहां पर बैठेगा, देखिएगा यहां बैठ जाएगा। ये गुट महाराज जी यहां पर बैठ गए, ठीक है। अब इसकी टित की संज्ञा होगी हलंत्यम तस्य लोपः, जाओ अपने घर पे जी। उपदेशे अजनुनासिक इत से ऊ की संज्ञा हो गई, तस्य लोपः, आप भी जाइएगा अपने घर, हम अकेले रहेंगे। न ने कहा जी हम अकेले रहेंगे, हमें अब आपकी जरूरत नहीं है, आपसे काम निकाल लिया हमने। <laughs> आपको हम इसलिए लाए थे कि हम आगे बैठे इनके, तो हम आगे बैठ गए जी, अपना स्थान हमने रिजर्व कर लिया, अब आप जाइएगा, अब किसी दूसरे <laughs> का कार्य सिद्ध कीजिएगा, ठीक है। तो अब ये यहां आ गया जी, अब आप जोड़ दीजिएगा इसको, प्रत्यंगात्मा, प्रत्यंगात्मा बन गया जी। अब आइएगा दूसरा उदाहरण, इसी प्रकार से और भी बहुत सारे उदाहरण आपको मिलेंगे। अब आइएगा सुगणीशः, तो अब देखिएगा ये है सु गण, ठीक है। आगे आपका ईशः। अब यहाँ पर देखिए ये ngम है, ngम प्रत्याहार अंतर्गत वर्ण है ना, और उससे उत्तर ई है, और ये ह्रस्व से उत्तर है, ठीक है जी, बन गई बात। अब क्या होगा इसको जी, गमुट होगा। गमुट में से क्या होगा, उणुट। कहां पर होगा, आद्यंतौ टकितौ, तो यहां पर आ जाएंगे जी उणुट महाराज, और ये भी चले जाएंगे, यही चले जाएंगे पूर्ववत, और केवल अणा रह जाएंगे, ठीक है। ये रह गए, बस जी मिला दीजिएगा, बन गया सुगणेशः, कोई परेशानी नहीं है। अब आइएगा तीसरा उदाहरण। तीसरा उदाहरण है आपका सन्नच्युतः। तो क्या है ये, सन प्लस अच्युतः, ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। अब देखिएगा ये ngम है, है गम, ह्रस्व से उत्तर है, है जी, आगे अच है, है जी, सब कुछ है जी, फिर तो क्या है, नित्य इसको सूत्र से कार्य होने दीजिएगा, तो कर दीजिएगा, क्या होगा, न कोई यथासंख्य अनुदेश समानाम से नुट हो जाएगा, आद्यंतौ टकतौ। चलो जी आप हटो, आप भी हटो, हम अकेले रहेंगे। इतने चालाक हैं ये कि जैसे ही अपना काम सिद्ध हो जाता है जी, झट से एक संजक को हटा देते हैं, चलो हटो, हम इसीलिए आपको लाए थे, हम इसीलिए आपको लाए थे। तो ना बन गया, तो अब जोड़ दीजिएगा इसको, क्या बनेगा, सन्नच्युतः, सन्नच्युतः बन गई बात। तो नमो ह्रस्वादची गमुण नित्यम, ये सूत्र बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें आपको एक दो बात ध्यान रखनी है, मैं बता देता हूं अभी। सबसे पहले इस सूत्र को लगाने से पहले आपको देखना है पद, फिर देखना है अंत में ngम प्रत्याहारांतर्गत वर्ण है, माने ङ ण न है कोई इनमें से है, ठीक है। फिर उससे देखना, उसके बाद देखना है कि इससे पूर्व में ह्रस्व है अथवा नहीं है, है तो ठीक है। फिर आगे देखना है, स्वर है कि नहीं है है तो ठीक है, नित्य ही ये हो जाएगा, इसमें विकल्प नहीं है। ऊपर से हेम अपरे वा से वा आ रहा था, उसको हटाने के लिए महर्षि पाणिनि जी ने नित्यम कर दिया जी, का यहाँ विकल्प नहीं होता है जी, यहाँ तो नित्य होता है, नित्य होता है। परंतु जहाँ पर भी महर्षि पाणिनि ने नित्य नित्य कहा है, वहाँ पर भी उन्होंने अपने ही सूत्रों से ये ज्ञापित कर दिया है कि ये भी अनित्य है। कहीं कहीं पर अपवाद रूप में ये भी नहीं लगता है। नित्य का है, नित्य का यही तात्पर्य है कि अधिकतर लगता है, अधिकतर लगता है। परंतु महर्षि पाणिनि ने अपने ही सूत्रों में इसका उपयोग नहीं किया। एक सूत्र आपको बता दें, ये बात समझ में आ जाए तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आए तो इससे संबंधित बात नहीं है। ये मैंने आगे की बात बताई है आपको, कहाँ की? सिद्धांत कौमुदी की, महाभाष्य की, ठीक है। तो महर्षि पाणिनि ने इस सूत्र का उपयोग नित्य कहकर के अपने सूत्र में ही नहीं किया जी। कौन सा सूत्र है देखिएगा, एक सूत्र है तीसरे अध्याय के तीसरे पाद का पहला सूत्र, क्या है? उणादयो बहुलम। ये सूत्र है। अब इसमें यहाँ पर यह सूत्र प्राप्त हो रहा था, यहाँ इसमें दो पद हैं देखिएगा, एक है उण और आगे है आदय। तो ये देखिएगा ये शर्त घट रही है यहाँ पर, और आगे ये अण है, पूर्व में ह्रस्व है, और ये क्या है, आ है, आ है। परंतु यहाँ पर आचार्य पाणिनि ने प्रयोग नहीं किया अपने सूत्र का, अर्थात अपने नियम को ही खंडित कर दिया। इसका तात्पर्य क्या है, खंडित नहीं किया, उन्होंने यहाँ नित्य कह दिया और वहां उसका नियम को फॉलो नहीं किया। इसका मतलब कहीं कहीं ये नियम नहीं भी लगता है, नहीं भी लगता है, ये इस सूत्र से ज्ञापित कर दिया। ये हमने आपको आगे की बात बता दी है। हाँ, आपको समझ में आई है तो बहुत सुंदर, नहीं आई है तो इस सूत्र की ये, ये इस सूत्र का ये विषय नहीं है। चलिएगा, इस कक्षा को हम यहीं विराम देते हैं। इस सूत्र को अच्छी प्रकार से पढ़िएगा, समझिएगा, ठीक है। अस्तु सर्वेभ्यो नमो नमः।